हेलो फ्रेंड्स, तो आज हम बनाएंगे बहुत ही ज़्यादा टेस्टी डिलीशियस sweet recipe जो कि खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है और इसे बनाना तो बहुत आसान है। आप इसे जब चाहे बना के खा सकते हैं, जब आपको कुछ मीठा खाने का मन हो या फिर किसी भी फेस्टिवल में आप इसे बना के एंजॉय कर सकते हैं। और इसको बनाने का बिल्कुल परफेक्ट recipe मैंने इस वीडियो में शेयर किया ताकि आपकी ये recipe पहली बार में अच्छे से बन के तैयार हो। तो वीडियो को पूरा देखिएगा और चलिए फ्रेंड बनाना शुरू करते हैं। इस recipe को बनाने के लिए यहाँ पर एक बाउल लेंगे और इसमें लेंगे यहाँ पर 300 ग्राम मैदा, यानी कि कप से लेंगे तो ढाई कप मैदा होगा। एक चम्मच बेकिंग पाउडर डाल देंगे और यहाँ पे दो पिंच यहाँ पर नमक डाल देंगे। नमक के कोई भी मीठी चीज़ बनाइए, नमक डालने से बहुत अच्छा टेस्ट आ जाएगा। अच्छे से इन सारी ड्राई चीज़ों को मिक्स करेंगे और इसमें मोयन के लिए मैं यहाँ पर आधा कप के लगभग घी का इस्तेमाल कर रही हूँ और यहाँ पर घी का ही मोयन दीजिएगा, जिससे कि आपकी ये जो balushahi होगी वो बिल्कुल परफेक्ट बनेगी, बिल्कुल market से जैसी। और बस इस तरीके से घी का मोयन डालने के बाद बढ़िया सा इनको मिक्स कर लेना है। और मैं इस balushahi को आपको बिल्कुल सिंपल तरीके से बता रही ताकि आप घर की रखी चीज़ों से आप इसे बना सकें। अच्छे से मिक्स करेंगे और बस इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी ऐड करेंगे और इसका एक डो तैयार करेंगे। यानी कि आपको balushahi का जो डो है वो आटे की तरह नहीं गूँथना है, जैसे आप रोटी पूड़ी पराठा के लिए करते हैं वैसा नहीं, आपको बस डो को इकट्ठा कर लेना है कुछ इस तरीके से, ताकि इसमें जो लेयर है वो बिल्कुल परफेक्ट आए। तो इसे ढक करके रख दिए। यहाँ पर हमने चीनी लेंगे चाशनी बनाने के लिए। मैंने यहाँ पर ढाई कप चीनी लिया है और साथ ही इसमें डाल देंगे यहाँ पर एक कप पानी और थोड़ा सा पानी और, यानी कि डेढ़ कप पानी लेना है आपको और अच्छे से मिक्स कर लेना। थोड़ा सा यहाँ पे फूड कलर डाल दीजिएगा और इलायची का पाउडर डाल देना और बस अच्छे से इनको मिक्स कर लेना है। और बस चाशनी को आपको तब तक पकाना है जब तक आपकी चाशनी थोड़ी सी चिपचिपी ना हो जाए और चाशनी बिल्कुल परफेक्ट है। गैस को ऑफ करेंगे और यहाँ पर देखिए डो भी बिल्कुल अच्छे से सेट हो चुका है। अब क्या करना है, डो को इस तरीके से चकले पे रखना और ऐसे स्ट्रेच करते जाइएगा और फोल्ड करते जाइएगा। एक इसे कुछ मिनट ऐसे स्ट्रेच कीजिए, फोल्ड कीजिए। ऐसा करने से क्या होगा, आपकी balushahi में बहुत अच्छी सी लेयर आ जाएगी। अब आपको क्या करना है, थोड़ा सा पोर्शन लेना और ऐसे ये देखिए ऐसे लोई के जितना पोर्शन लीजिए, ऐसे रोल कीजिए और इसमें यहाँ पर होल कर दीजिए। होल करने के लिए आप फिंगर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं और या फिर कोई भी पेन ले सकते हैं इस तरीके से, या कोई स्टिक ले लीजिए और बस ऐसे रोल कर लीजिए, यहाँ पे होल कर लीजिएगा। ऐसा करने से क्या होगा, जब आप इसे फ्राई करेंगे और चाशनी में डालेंगे तो इसके अंदर चाशनी बिल्कुल परफेक्ट जाएगी। तो चलिए अब इसे फ्राई करते हैं। फ्राई करने के लिए यहाँ पर देख सकते हैं ऑयल कैसा है, बिल्कुल हल्का सा गुनगुना ऑयल होना चाहिए, बिल्कुल कम गरम। और बस इस तरीके से यहाँ पर पीसेस डाल दीजिए, जितने आपकी कढ़ाई में पीसेस आए उतने ही डालिएगा। और इसको डालने के बाद गैस का जो फ्लेम है आप उसे बिल्कुल लो रखिएगा। और जब ये balushahi इस तरीके से ऑयल के ऊपर आ जाए तो गैस का फ्लेम यहाँ पर मीडियम कर देना है। और बस मीडियम फ्लेम पे ही हम इसे balushahi को यहाँ पर इसे फ्राई करेंगे। बीच बीच में हम यहाँ पर गैस का फ्लेम लो टू मीडियम कर देंगे। और बस इस तरीके से balushahi को यहाँ पर अच्छे से फ्राई करके यहाँ पर हमने तैयार कर लिया। अब इसे यहाँ पर चाशनी में डाल देंगे। चाशनी जो होनी चाहिए हल्की सी गुनगुनी। और बस इसके बाद balushahi को डालने के बाद एक बार इसे ऐसे पलट दीजिएगा और इसे थोड़ी देर के लिए हम चाशनी में छोड़ देंगे ताकि इसमें जो चाशनी है balushahi के अंदर अच्छे से एब्जॉर्ब हो जाए। और बस ये इसे मैंने कम से कम पाँच से छः मिनट के लिए छोड़ दिया था। और देखिए यहाँ पे balushahi बिल्कुल अच्छे से तैयार हो चुकी है। तो देख सकते हैं balushahi का जो लुक है वो बिल्कुल market Jaisi balushahi, वो भी घर पर सिंपल चीज़ों से बनके तैयार हो चुकी है। और मैं आपको तोड़ के दिखा रही हूँ, देखिए कितनी ज़्यादा रसीली balushahi बनी हुई है। तो चलिए अब हम बनाते हैं अपनी नेक्स्ट recipe जो कि इससे भी ज़्यादा टेस्टी और मज़ेदार है। तो अब हम बनाएंगे यहाँ पर खाजा। इसके लिए यहाँ पर हम लेंगे एक बाउल और इसमें लेंगे यहाँ पर मैदा। तो मैं यहाँ पर इसी कप से दो कप मैदा ले लेंगे। तो अब हम इसमें यहाँ पर दो पिंच नमक ऐड कर देंगे और बस इसके बाद हम इसमें मोयन डालेंगे। मोयन में मैंने यहाँ पर हंड्रेड एम एल के लगभग घी लिया और इसमें मैं पूरा घी नहीं डालूंगी, यानी कि एट्टी एम एल हम यहाँ पर इसमें घी ऐड कर देंगे और बीस एम एल हम यहाँ पर घी बचा लेंगे, उसको इस्तेमाल हम बाद में करेंगे। देखिए इस तरीके से मैंने मिक्स कर लिया है। अब इसमें थोड़ा थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे, ये देखिए, और एक साथ ज़्यादा पानी बिल्कुल ना डालिएगा। और इसका जो डो तैयार कीजिए वो हल्का सा थोड़ा सा टाइट यानी कि थोड़ा सा मीडियम के बीच रखिएगा और ढक करके हम इसे सेट होने के लिए रख देंगे। अब हम बनाएंगे चाशनी। इसके लिए यहाँ पर हम लेंगे एक कप चीनी और थोड़ा सा और, यानी कि दो बड़े चम्मच के लगभग चीनी, और साथ ही इसमें ऐड करेंगे यहाँ पर एक कप से थोड़ा कम पानी। और बस इसके बाद अच्छे से इसको मिक्स करेंगे जब तक जो चीनी है अच्छे से घुल ना जाए। अब इसमें थोड़ा सा फ्लेवर के लिए इलायची का पाउडर डाल दीजिएगा और अच्छे से मिक्स कर लीजिए। तो यहाँ पर चाशनी बनकर के तैयार हो चुकी। चाशनी जो है हल्की सी चिपचिपी है होनी चाहिए। तो बस ये देखिए यहाँ पर है, हमने दो चम्मच घी लिया है बाउल में, एक चम्मच यहाँ पर मैदा डालेंगे, अच्छे से मिक्स करके इस तरीके से इसका सादा तैयार कर लेंगे। अब यहाँ पर आटे का यानी कि मैदे का थोड़ा सा पोर्शन लेना, इस तरीके से तीन ऐसी लोइयाँ कट कर लीजिएगा और बस थोड़ा सा मैदा लगा करके अच्छे से इसको बेल लेना इस तरीके से पतला। तो इस तरीके से यहाँ पर तीन पूड़ी ऐसे यहाँ पर इसकी बना के तैयार करेंगे। इसके ऊपर यहाँ पर एक पूड़ी बेलेंगे, इसके ऊपर सादा लगाएंगे, फिर दूसरी पूड़ी इसके ऊपर लगा देंगे। अब इसके ऊपर फिर फिर सादा लगाएंगे और फिर तीसरी पूड़ी रखेंगे और इसके ऊपर सादा लगा करके इसे अच्छे से कट कर लेंगे इस तरीके से गोल। और बस इसके बाद ऐसे इसे रोल करेंगे, टाइटली रोल कीजिएगा ताकि इसमें एयर बिल्कुल ना बने। और ये देखिए ऐसे हम इसे अच्छे से रोल करेंगे और रोल करने के बाद हम इसे नाइफ से इसके छोटे छोटे ऐसे पीसेस करेंगे। ये देखिए कुछ इस तरीके से। तो बस पीसेस करने के बाद अब करना क्या है, ये देखिए एक फिंग ऐसे फिंगर से थोड़ा सा प्रेस कीजिए और ये देखिए ऐसे आपको लंबाई में बेलना है। ये देखिए बिल्कुल खाजे के जैसा शेप देना है। ये देखिए बिल्कुल परफेक्ट बन के तैयार हो चुका है। चलिए इसे फ्राई करते हैं। फ्राई करने के लिए यहाँ पर हमने ऑयल गर्म होने के लिए रख दिया है। ऑयल कैसा गर्म होना चाहिए, हल्का सा गुनगुना। और बस यहाँ पे सारे पीसेस डाल दीजिए और गैस का जो फ्लेम है आप यहाँ पर लो कर दीजिएगा। लो फ्लेम पे ही आपको यहाँ पर फ्राई करना है जब तक खाजा ऑयल के ऊपर ना आ जाए। जब ये इस तरीके से ऑयल के ऊपर आ जाए तो आप गैस का जो टेम्परेचर है यानी कि आप इसे थोड़ा सा बढ़ा दीजिए। गैस का जो फ्लेम है आप तो आप लो टू मीडियम कर दीजिएगा और बस इस तरीके से खाजे को अच्छे से बड़े से फ्राई कर लीजिए। यहाँ पर खाजा अच्छे से फ्राई हो चुका है। अब इसे गुनगुने चाशनी में डाल देना है और बस चाशनी में डालने के बाद एक बार ऐसे पलट दीजिएगा और इसे थोड़ी देर के लिए आपको चाशनी में छोड़ देना है और इसके बाद इसे निकालना है आपको चाशनी। आप देख सकते हैं एकदम रसीली यहाँ पर खाजा बन कर के तैयार हो चुका। आप देख सकते हैं खाजे का लुक कितना ज़्यादा टेस्ट और कितना डिलीशियस दिख रहा है। आप इसे किसी भी फेस्टिवल में बना के एंजॉय कर सकते हैं। तो फ्रेंड आपको ये दो recipe sweet कैसी लगी प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर recipe अच्छी लग रही हो तो प्लीज़ लाइक शेयर करना बिल्कुल ना भूलिएगा। चैनल पर पहली बार चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। फिर मिलते हैं एक और नई recipe के साथ।